हेलो दोस्तों, मैं अंजलि त्रिवेदी आपके अपने चैनल exploringstudy में आप सभी का स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज हम लोग डिस्कस करेंगे हिंदी का मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक जिसका नाम है विशेषण। दोस्तों, इसके पहले वाले वीडियोस में हमने संज्ञा और सर्वनाम को डिटेल में डिस्कस कर लिया था। यदि आपने उन वीडियोस को नहीं देखा है तो उसे भी देख लीजिए, उसमें मैंने दोनों टॉपिक्स को बहुत ही अच्छे से एक्सप्लेन किया है। यदि आप वीडियो को देख लेंगे तो संज्ञा और सर्वनाम से रिलेटेड कोई भी प्रश्न आप आसानी से सॉल्व कर सकेंगे। दोस्तों, उसी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए हम आज विशेषण को भी डिटेल में डिस्कस करेंगे। दोस्तों, ये टॉपिक भी एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। और हाँ दोस्तों, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। इसमें भी मैंने वीडियो के एंड में सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस डिस्कस किए हैं। दोस्तों, जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस होते हैं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं, क्योंकि ये क्वेश्चंस बार-बार रिपीट होते रहते हैं। दोस्तों, ये डीएलएड के लिए ही नहीं अपितु TET, C TET, super TET या अन्य कोई एग्ज़ाम के लिए भी ये वीडियो काफ़ी बेनिफिशियल है। दोस्तों, वीडियो के बीच-बीच में मैं और भी इम्पोर्टेंट बातें डिस्कस करूंगी, इसलिए वीडियो को बिना स्किप किए हुए एंड तक ज़रूर देखिएगा। और हाँ दोस्तों, यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। वीडियो को लाइक करें और शेयर करें ताकि और भी दोस्तों को हेल्प मिल सके। आइए दोस्तों, हम अपना सेशन स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम जानेंगे विशेषण क्या है और इसकी क्या परिभाषा है। दोस्तों, विशेषण का शाब्दिक अर्थ होता है विशेषता उत्पन्न करने वाला, अर्थात विशेषक। दोस्तों, विशेषण एक विकारी शब्द होता है। दोस्तों, विकारी शब्द वे शब्द होते हैं जो लिंग, वचन, कारक इत्यादि में कभी नहीं बदलते, जैसे ईमानदार, चालाक और सुंदर। आइए दोस्तों, अब जानते हैं visheshan ki paribhasha क्या है। तो दोस्तों, संज्ञा अथवा सर्वनाम की विशेषता बतलाने वाले शब्द विशेषण कहलाते हैं। अर्थात जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं वही शब्द विशेषण होते हैं, जैसे लंबा, घना, मीठा, मोटा इत्यादि। दोस्तों, जिस शब्द की विशेषता बतलाई जाती है वो विशेष्य होता है। आइए दोस्तों, अब जानते हैं visheshan ke bhed. दोस्तों, विशेषण के मुख्यतः चार भेद होते हैं, जिसमें से पहला भेद है गुणवाचक विशेषण, दूसरा है परिमाणवाचक विशेषण, तीसरा है सार्वनामिक विशेषण और चौथा है संख्यावाचक विशेषण। दोस्तों, ये परिमाणवाचक विशेषण भी दो प्रकार का होता है। पहला है निश्चित परिमाणवाचक विशेषण और दूसरा है अनिश्चित परिमाणवाचक विशेषण। दोस्तों, इसी प्रकार संख्यावाचक विशेषण भी दो प्रकार के होते हैं, पहला निश्चित संख्यावाचक विशेषण और दूसरा अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण। आइए दोस्तों, अब डिस्कस करते हैं visheshan ke bhed, उनके प्रकार, उनकी परिभाषाएं और उनके उदाहरण को, जिसमें से पहला भेद है गुणवाचक विशेषण।
दोस्तों, जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम के गुण, दशा, आकार अथवा अवस्था का बोध कराते हैं उन्हें गुणवाचक विशेषण कहते हैं। जैसे सुंदर फूल, काली बिल्ली, मीठा सेब, बलवान पुरुष आदि। दोस्तों, कुछ और भी शब्द हैं जैसे अच्छा, बुरा, सच्चा, झूठा, नया, पुराना, ईमानदार और चालाक। ये शब्द भी गुणवाचक विशेषण के अंतर्गत आते हैं। उदाहरण नंबर वन है, वह सुंदर फूल है। तो दोस्तों, यहाँ पर सुंदर वर्ड गुणवाचक विशेषण होगा। इसी प्रकार जो दूसरा उदाहरण है, यह काली बिल्ली है। तो यहाँ पर बिल्ली तो है लेकिन कैसी है? काली है। अर्थात जो काली शब्द है ये गुणवाचक विशेषण होगा। अर्थात जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम शब्द के गुण, दोष, भाव, रंग, आकार, समय, स्वभाव आदि की विशेषता का बोध कराएं वो गुणवाचक विशेषण होते हैं। आइए दोस्तों, दूसरा विशेषण जानेंगे, परिमाणवाचक विशेषण। तो दोस्तों, जो शब्द किसी संज्ञा या सर्वनाम की माप तौल बताते हैं उन्हें परिमाणवाचक विशेषण कहते हैं। दोस्तों, परिमाणवाचक यानी कि नाम से ही बोध करा रहा है, परिमाण का मतलब मात्रा, अर्थात जो विशेषण मात्रा का बोध कराए वो परिमाणवाचक विशेषण होगा। जैसे दो किलो चीनी, तो यहाँ पर चीनी कितनी है? दो किलो है, अर्थात जो ये दो किलो वर्ड आया है ये परिमाणवाचक विशेषण होगा। इसी प्रकार तीन लीटर दूध, चार मीटर कपड़ा, थोड़ा पानी, बहुत भारी। तो यहाँ पर तीन लीटर, चार मीटर, थोड़ा और बहुत भारी, ये परिमाणवाचक विशेषण होंगे, क्योंकि यहाँ पर परिमाण यानी कि मात्रा का बोध करा रहे हैं। उदाहरण है, मुझे थोड़ा जूस चाहिए। तो यहाँ पर जो थोड़ा वर्ड आया हुआ है यही परिमाणवाचक विशेषण होगा, क्योंकि यहाँ पर जूस की मात्रा का बोध हो रहा है। इस प्रकार यहाँ पर परिमाणवाचक विशेषण होगा। दूसरा उदाहरण है, कनस्तर में दस लीटर तेल है। यहाँ पर दस लीटर परिमाणवाचक विशेषण होगा, क्योंकि दस लीटर से मात्रा का बोध हो रहा है। इस प्रकार हम लोगों ने जाना जो परिमाणवाचक विशेषण होता है वो नाप तौल को बताता है। दोस्तों, ये जो परिमाणवाचक विशेषण होता है उसके भी दो भेद हैं, जिसमें से पहला भेद है निश्चित परिमाणवाचक विशेषण। दोस्तों, जो ये निश्चित परिमाणवाचक विशेषण होता है वो निश्चित माप तौल बताने वाले शब्द होते हैं, यानी कि जो भी मात्रा होगी वो एकदम निश्चित होगी, एकदम श्योर होगी।
तो यहाँ पर ये डेफिनेशन है, निश्चित मापतौल बताने वाले शब्द निश्चित परिमाणवाचक विशेषण कहलाते हैं। जैसे चार लीटर दूध, तीन मीटर कपड़ा, एक किलो चीनी आदि। तो दोस्तों, यहाँ पर जो वर्ड्स यूज हुए हैं, चार लीटर, तीन मीटर, एक किलो, तो ये जो है एक निश्चित मात्रा को बता रहे हैं, मतलब एकदम श्योर है कि चार लीटर दूध, न उससे कम न उससे ज़्यादा। अर्थात यहाँ पर एक श्योरिटी पता चल रही है। यहाँ पर जो मात्रा है एकदम निश्चित है, इसलिए यहाँ पर निश्चित परिमाणवाचक विशेषण होगा। दोस्तों, इसी परिमाणवाचक विशेषण का जो दूसरा भेद है वो है अनिश्चित परिमाणवाचक विशेषण। दोस्तों, जिसके नाम से ही पता चल रहा है अनिश्चितता यानी अनश्योर। अनिश्चित मापतौल बताने वाले शब्द अनिश्चित परिमाणवाचक विशेषण कहे जाते हैं। जैसे थोड़ा दूध, कुछ तेल, अधिक गुड़। तो दोस्तों, यहाँ पर जो थोड़ा, कुछ या अधिक ये जो वर्ड्स यूज हुए हैं ये अनिश्चितता को बता रहे हैं, इसलिए यहाँ पर अनिश्चित परिमाणवाचक विशेषण होगा। दोस्तों, जैसे कि यहाँ पर कई लोग आए हुए हैं, तो दोस्तों यहाँ पर जो कई वर्ड्स यूज हुआ है वो परिमाणवाचक यानी कि अनिश्चित परिमाणवाचक का बोध करा रहा है। आइए दोस्तों, अब डिस्कस करते हैं विशेषण के तीसरे भेद को, यानी कि सार्वनामिक विशेषण। दोस्तों, ये जो सार्वनामिक विशेषण होता है इसको संकेतवाचक विशेषण के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों, ऐसे सर्वनाम जो संज्ञा से पूर्व आकर उसकी विशेषता बताते हैं सार्वनामिक विशेषण कहलाते हैं। दोस्तों, ऐसे सर्वनाम शब्द जो संज्ञा की ओर संकेत करते हैं उन्हें हम सार्वनामिक विशेषण या संकेतवाचक विशेषण कहते हैं। उदाहरण में है, वह नौकर चला गया। तो दोस्तों, यहाँ पर वह शब्द जो है ये सार्वनामिक विशेषण है, क्योंकि ये नौकर की ओर, ओर संकेत कर रहा है, इसलिए यहाँ पर सार्वनामिक विशेषण होगा। दोस्तों, जैसे उसका पेन मेरे पास है, तो यहाँ पर जो पेन है वह संज्ञा है और उसका शब्द ये है सर्वनाम। तो यहाँ पर जो सर्वनाम शब्द उसका है वो संज्ञा की ओर संकेत कर रहा है, यानी कि पेन की ओर, इसलिए यहाँ पर सार्वनामिक विशेषण होगा। इसी प्रकार दूसरा है, वह लड़का आ रहा है। तो देखिए दोस्तों, वह जो है यह सर्वनाम शब्द है, लेकिन लड़का एक संज्ञा शब्द है और जो सर्वनाम शब्द है वह वो जो है लड़का यानी कि संज्ञा की ओर संकेत कर रहा है, इसलिए यहाँ पर सार्वनामिक विशेषण हो जाएगा। आइए दोस्तों, अब डिस्कस करते हैं विशेषण के चौथे और लास्ट भेद को, यानी कि संख्यावाचक विशेषण। तो दोस्तों, जो शब्द किसी संज्ञा या सर्वनाम की संख्या बताते हैं उन्हें संख्यावाचक विशेषण कहते हैं। दोस्तों, इसके नाम से ही बोध हो रहा है कि संख्यावाचक यानी कि जो संख्या का बोध कराए।
तो जैसे तीन आदमी, पांच आम, सातवीं मंजिल, कई बच्चे, कुछ औरतें, अनेक कमरे आदि। दोस्तों, यहाँ पर जो वर्ड्स यूज हुए हैं जैसे तीन, पाँच, सातवीं, कई, कुछ, अनेक, ये शब्द जो हैं संख्यावाची विशेषण होंगे। उदाहरण है, वे तीन आदमी थे। तो दोस्तों, इस एग्जाम्पल में जो तीन वर्ड आया हुआ है ये संख्यावाचक विशेषण होगा, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर आदमियों की संख्या बताई जा रही है। इसी प्रकार दोस्तों दूसरा एग्जाम्पल है, ये पांच केले हैं। यहाँ पर भी केलों की संख्या पाँच है जो कि संख्या का बोध करा रहा है, इसलिए यहाँ पर भी पांच जो है वो संख्यावाचक विशेषण होगा। तो दोस्तों, जो शब्द संज्ञा और सर्वनाम की संख्या, क्रम व गणना का बोध कराते हैं वही संख्यावाचक विशेषण हो जाते हैं। दोस्तों, ये संख्यावाचक विशेषण भी दो प्रकार के होते हैं, जिसमें से पहला है निश्चित संख्यावाचक विशेषण। दोस्तों, निश्चित संख्याओं का बोध कराने वाले शब्द निश्चित संख्यावाचक विशेषण कहलाते हैं। दोस्तों, जैसे चार कलम, तो यहाँ पर जो कलम है उनकी संख्या निश्चित है, अर्थात चार कलम हैं। इसी प्रकार तीन आम, चौथा बालक, पांचवा कमरा, सातों घोड़े आदि। तो यहाँ पर तीन, चौथा, पांचवा, सातों, ये शब्द जो हैं वो निश्चितता को बता रहे हैं, इसलिए यहाँ पर निश्चित संख्यावाचक विशेषण हो जाएगा। इसी प्रकार संख्यावाचक का जो दूसरा प्रकार है अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण, यानी कि अनिश्चित संख्याओं का बोध कराने वाले शब्द अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण कहलाते हैं। जैसे कुछ फूल, कम रुपए, सभी अध्यापक। तो दोस्तों, यहाँ पर फूलों की संख्या निश्चित नहीं है, कुछ फूल हैं, इसका मतलब है यहाँ पर अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण हो जाएगा। इसी प्रकार कम रुपए, यानी कि रुपयों की कोई संख्या निश्चित नहीं है कि कितने रुपए हैं, यहाँ पर कोई श्योर नहीं बताया गया। इसी प्रकार सभी अध्यापक कितने हैं ये नहीं पता है, बस सभी अध्यापक बता दिया गया। इसी प्रकार जो ये कुछ, कम और सभी ये वर्ड्स आए हुए हैं वो अनिश्चितता को बता रहे हैं, इस वजह से यहाँ पर अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण हो जाएगा। आइए दोस्तों डिस्कस करते हैं प्रविशेषण को। तो दोस्तों, जो शब्द विशेषण की विशेषता को बताते हैं वो प्रविशेषण होते हैं। जैसे भोजन बहुत स्वादिष्ट है, तो यहाँ पर जो स्वादिष्ट है ये विशेषण शब्द है, लेकिन जो बहुत है वो विशेषण की भी विशेषता को बतला रहा है, इसलिए यहाँ पर बहुत शब्द प्रविशेषण हो जाएगा। तो दोस्तों, हम लोगों ने विशेषण को, उसकी परिभाषा को, उसके एग्जाम्पल्स, उसके प्रकार, प्रकारों के प्रकार और उनके एग्जाम्पल्स सब कुछ डिटेल में जान लिया है। अब डिस्कस करते हैं परीक्षा में पूछे गए प्रश्न, जिसमें से पहला प्रश्न है visheshan kise kahate hain, उदाहरण सहित स्पष्ट कीजिए।
तो दोस्तों अभी अभी हम लोगों ने visheshan kise kahate hain और उसके उदाहरण सब डिटेल में पढ़ लिए हैं। दोस्तों इसी क्रम में जो दूसरा प्रश्न पूछा गया है वो है कौन सा परिमाण बोधक विशेषण है, जिसका पहला ऑप्शन है कैसा, दूसरा ऑप्शन है लाल, तीसरा ऑप्शन है तिकोना और चौथा ऑप्शन है थोड़ा। तो दोस्तों यहाँ पर जो चौथा ऑप्शन थोड़ा, यही आंसर सही होगा, यानी कि थोड़ा शब्द जो है वो परिमाण बोधक विशेषण होगा। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Over and out.